वेलकम स्टूडेंट्स, आज का जो क्लास है उसमें मैं आप सभी को Class 10th का science का जो पेपर होने वाला है आपका अर्धवार्षिक परीक्षा का, उसका पूरा का पूरा ओवरव्यू देने वाला हूँ। लाइक इस पेपर में आपको किस तरीके के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और इन क्वेश्चन के जो आंसर्स हैं वो आपको कहाँ पे देखने को मिलेंगे, कैसे आपको आंसर्स लिखना है, क्या लिखना है, एंड उसके साथ साथ पूरा का पूरा ओवरव्यू क्या रहने वाला है, ठीक है। और इन क्वेश्चन को आप ज़रूर से ट्राई करना सॉल्व करने की खुद से, क्योंकि ये सभी जो क्वेश्चंस हैं इंपॉर्टेंट हैं आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से, ठीक है। सो वीडियो को कंप्लीट वॉच करते हैं, क्लास को पूरा स्टेप बाय स्टेप क्वेश्चन को समझते हैं, एंड उसके बाद भी अगर कोई क्वेरी रहता है सो कमेंट बॉक्स आपके लिए दिया गया है, आप वहाँ पे अपने जो भी क्वेश्चंस हैं वो आप वहाँ पे पूछ सकते हैं, हमारी टीम आपको ज़रूर से हेल्प करेगी, ठीक है। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे सबसे पहले आपको टाइमिंग देखना है। टाइमिंग आपको यहाँ पे दिया गया है तीन घंटे पंद्रह मिनट का, इतना आपको बोर्ड एग्जामिनेशन में भी दिए जाएंगे। और उसके बाद पूर्णांक आपका सेवेंटी नंबर का है, तीस नंबर आपको जो है आपके प्रैक्टिकल इंटरनल एग्जामिनेशन के बेसिस पे कहाँ से दिए जाते हैं, स्कूल के द्वारा, कॉलेज के द्वारा प्रदान किए जाते हैं। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप रहेगा, नेक्स्ट जो आपको देखने को मिलेगा वो रहेगा आपको इंस्ट्रक्शन। इंस्ट्रक्शन मतलब निर्देश, कैसे आपको पेपर देना है, कहाँ पे क्या लिखना है, किस क्वेश्चन में कितने जो प्रश्न है उनको अटेम्प्ट करना है, किसको छोड़ना है, किस प्रकार आपको क्वेश्चन का आंसर देना है, वो सभी चीज़ें आपको लिखी रहेंगी, ठीक है। ओ एम आर सीट को कैसे फिल करना है वो भी आपको यहाँ पे दिया गया है। जैसे यहाँ पे दिया है ना, ओ एम आर सीट पर नीले अथवा काले बॉल पॉइंट पेन से ही सही विकल्प वाले गोले को पूर्ण रूप से आपको भरना है। मैं आपको बताना चाहूँगा जो आपका सेक्शन फर्स्ट रहता है, मतलब जैसे ही आपका पेपर स्टार्ट होता है ना, आपको बीस M C Q type question, मतलब बीस आपके बहुविकल्पी प्रश्न बोर्ड परीक्षा में पूछे जाते हैं, और जो इनका आंसर है आपको, ये आपको बीस नंबर के लिए पूछे जाते हैं टोटल। और इनका जो आंसर है आपको, वो आपको ओ एम आर सीट जो आपको बोर्ड की कॉपी के साथ साथ देखने को मिलेगा, ओ एम आर सीट में आपको इसका आंसर देना होता है। और कैसे आंसर देना होता है वो आपको यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। सो इंस्ट्रक्शन जो है ना, इंस्ट्रक्शन निर्देश आप सभी को पढ़ना इंपॉर्टेंट है। सो सबसे पहले हम चलते हैं अपने सेक्शन फर्स्ट या फिर कह लें खंड यहाँ पे दिया गया है, उसका जो सब पार्ट है वन, उसके बहुविकल्पी प्रश्न की तरफ। और ये बेसिकली जो बहुविकल्पी प्रश्न है आपका वो फिजिक्स से रिलेटेड है, क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे इसमें, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखो फर्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है, प्रकाश का जो वेग है निम्नलिखित में से किस माध्यम में अधिकतम होता है। क्वेश्चन इजी है, इंपॉर्टेंट भी है, एंड मैं आप सभी को यही प्रेफर करूंगा कि आप सभी कमेंट बॉक्स में जिन क्वेश्चन का आंसर आता है वो आप ज़रूर से अटेम्प्ट करना, आपका कॉन्फिडेंस लेवल बूस्ट होगा, आपको पता चलेगा कि आपको कितना क्वेश्चंस आप ईमानदारी से कर पा रहे हो, ठीक है। क्वेश्चन का वेग निम्नलिखित में से किस माध्यम में अधिकतम होता है, सो बेसिकली इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा निर्वात। निर्वात में सबसे ज़्यादा होता है बेसिकली, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, किसका दृष्टि क्षेत्र सबसे अधिक होता है? ठीक है, अवतल दर्पण का, समतल दर्पण का, उत्तल दर्पण का या फिर उत्तल लेंस का। सो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर थर्ड या फिर कह लें ग, अवतल दर्पण। जो अवतल दर्पण होता है हमारा, उसका जो दृष्टि क्षेत्र होता है ना वो मैक्सिमम होता है, सबसे अधिक होता है दिए गए लिस्ट में से। थर्ड नंबर क्वेश्चन हमारा, स्वस्थ जो नेत्र होते हैं उनके लिए जो दूरी बिंदु स्थित की गई है वो कितनी है? सो जो हेल्दी नेत्र होते हैं उनके लिए जो डिस्टेंस बिंदु है वो बेसिकली होता है हमारा अनंत पर, ठीक है। कितना होता है? अनंत पर। ऑप्शन नंबर हमारा फोर्थ करेक्ट होगा। फोर्थ नंबर हमारा क्वेश्चन है, प्रकाश के किस रंग का न्यूनतम प्रकीर्णन होता है? सो प्रकाश का जो रंग है, मतलब जो लाल रंग होता है ना, उसका सबसे कम प्रकीर्णन होता है, मतलब ऑप्शन नंबर हमारा जो क है वही करेक्ट होगा। फिफ्थ नंबर यहाँ पे क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, एक माइक्रो ओम का मान कितना होता है? सो एक माइक्रो ओम का जो वैल्यू होता है या फिर कह लें मान होता है, वो होता है हमारा टेन के पावर माइनस छः ohm. Correct answer is option number B या फिर कह लें ऑप्शन नंबर क। सिक्स नंबर यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, एक किलोवाट घंटा में जूल की संख्या कितनी होती है? सो एक किलोवाट घंटा में जो जूल की मात्रा होती है या फिर कह लें जो जूल की संख्या होती है वो होती है three point six into ten के पावर सिक्स जूल। करेक्ट आंसर ये है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, समतल दर्पण से संबंधित है। समतल दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब का आवर्धन होता है। सो समतल दर्पण द्वारा जो निर्मित प्रतिबिंब होता है ना, उसका आवर्धन होता है एक। Correct answer is option number first, ठीक है। अब देखो यहीं पे आपका जो सेक्शन नंबर अ है या फिर कह लें खंड नंबर है, उसमें जो सब सेक्शन है सेकंड, उसमें भी आपको बहुविकल्पी प्रश्न ही पूछे जाएंगे, बट ये जो प्रश्न रहेंगे ये आपके केमिस्ट्री से रिलेटेड रहेंगे सभी क्वेश्चन। मतलब फर्स्ट में आपको फिजिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन, सेकंड में आपको केमिस्ट्री से रिलेटेड। सो देखो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र होता है। सो जो लेड नाइट्रेट होता है ना, उसका रासायनिक सूत्र होता है P B N O three, उसके बाद उसका P B N O three का ट्वाइस, ठीक है। करेक्ट आंसर होगा हमारा option number second. Ninth number question है, हमारे उदर में कौन सा अम्ल उत्पन्न होता है? सो उस अम्ल का जो नेम है वो है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ठीक है, एच सी एल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। Correct answer is option number second third. And उसके बाद टेंथ नंबर क्वेश्चन है, कौन सी धातु अमलगम जो होता है ना उसमें होती है? सो अमलगम में जो धातु होती है वो होती है एच जी। एच जी को क्या बोलते हैं, ठीक है, वो आप बताना। एच जी को पारा बोलते हैं या फिर कुछ और बोलते हैं? कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा इसका आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, खाने के सोडे का रासायनिक सूत्र क्या होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बेसिकली बहुत ज़्यादा पूछा जाता है आपसे। इस जो इस पेपर में आपको प्रश्न देखने को मिल रहे हैं वो इंपॉर्टेंट है, सो आप अपनी ईमानदारी से सॉल्व करना। जिस क्वेश्चन का आंसर आ रहा है वो आप सॉल्व करना, नहीं आ रहा है आप उसको छोड़ देना, क्योंकि इससे आपको पता चलेगा आपकी प्रिपरेशन कितनी हुई है। सो जो खाने का सोडा होता है ना, उसका रासायनिक सूत्र होता है, यहाँ पे दिया गया है N A H C O three. Twelfth number question है, अम्लीय वर्षा के जल का संभावित पीएच मान होता है। सो अम्लीय वर्षा के जल का जो संभावित पीएच मान होता है वो 5.2 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, अधातु के ऑक्साइड होते हैं। सो अधातु के जो ऑक्साइड होते हैं ना वो अम्लीय होते हैं। कैसे होते हैं? अम्लीय होते हैं। नेक्स्ट देखो यहाँ पे उपभाग थ्री, मतलब आप सभी का अब जो सेक्शन स्टार्ट हुआ है वो बायो सेक्शन स्टार्ट हुआ है, ठीक है। सो फोर्टीन्थ नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, रेनिन नामक एंजाइम होता है। रेनिन नामक जो एंजाइम होता है ना, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर फोर्थ, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का रक्तदाब होता है बेसिकली। सो एक स्वस्थ मनुष्य के जो शरीर का रक्तदाब होता है वो होता है ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है 120 एंड 80, ठीक है। जो आप लोग आपने सुना होगा ब्लड प्रेशर जिसको बोलते हैं B and P blood pressure, ठीक है। आपने सुना होगा किसी का बीपी लो हो गया, किसी का हाई हो गया। सो जो हाईएस्ट पॉइंट होता है वो 120 होता है एंड जो लोवेस्ट पॉइंट होता है वो कितना होता है, वो 80 होता है। ये कितना होता है, ये एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर के लिए है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे सिक्सटीन्थ नंबर क्वेश्चन दिया गया है, मनुष्य के मस्तिष्क का कौन सा भाग ताप नियंत्रित रखता है। सो उसका नाम होता है हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पे दिया गया है सेकेंड, हाइपोथैलेमस, ठीक है। Correct answer is option number B. Seventeen number question दिया गया है, परागण परागकण उत्पन्न होते हैं। सो ये जो बेसिकली उत्पन्न होते हैं वो उत्पन्न होते हैं पराग कोश में। ऑप्शन नंबर हमारा सेकंड करेक्ट होगा। एंड इस क्वेश्चन का आंसर आप अटेम्प्ट करना, फलों को पकाने में कौन सा हार्मोन भाग लेता है, ठीक है। सो कौन सा भाग लेता है वो आपको बताना है, ऑक्सिन या फिर जिबेरिन, इथाइलिन या फिर इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर क्या होगा कमेंट बॉक्स में आप बताना। कैसे आपको बताना है, ऐसे लिखना अठारह और उसके बाद आप ए बी सी डी भी लिख सकते हो। ए बी सी डी भी आप लिखोगे तो भी मैं समझ जाऊंगा कि आपको कौन सा ऑप्शन करेक्ट लग रहा है, ठीक है। कोई एक इसमें से सेलेक्ट करके आप कमेंट कर देना। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन दिया गया है, कीट परागण होता है। सो बेसिकली जो कीट परागण होता है ना वो साल्विया में होता है।
लास्ट क्वेश्चन बहुविकल्पी प्रश्नों के सीरीज का, ऑक्सिन हार्मोन पौधे के किस भाग में संश्लेषित होता है? सो ये बेसिकली संश्लेषित होता है परोह के अग्रभाग में। Correct answer is option number B. ठीक है, सो ये पूरा का पूरा हमारा कंप्लीट हुआ। कितने क्वेश्चन थे? 20 क्वेश्चन थे और किस टाइप के थे? मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, बहुविकल्पी प्रश्न। और इनका जो आंसर अटेम्प्ट करना रहता है वो रहता है आपको अटेम्प्ट करना ओ एम आर सीट में। ठीक है, अब आपका स्टार्ट होता है वर्णात्मक प्रश्न, जिसका आपको एक्सप्लेन करके आंसर देना रहेगा। ठीक है, और ये आपको लिखना रहेगा। देखो यहाँ पे दिया गया वर्णात्मक जो है प्रश्न, यहाँ पे आपको जो क्वेश्चन दिए गए हैं वो 4 नंबर वाले दिए गए हैं एंड 6 नंबर वाले दिए गए हैं। ठीक है, आप इसमें देख सकते हो, आप 4 नंबर वाले टोटल 1 2 3 क्वेश्चन दिए गए हैं एंड 6 नंबर वाले जो प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे वो आपको टोटल यहाँ पे एक ही प्रश्न देखने को मिलेगा। और 6 नंबर वाला एक प्रश्न रहेगा, मतलब प्रश्न तो आपको दो ही दो दिए जाएंगे 6 नंबर वाले सेक्शन में, बट आपको उसमें से अटेम्प्ट जो करना रहेगा वो एक अटेम्प्ट करना रहेगा, किसी एक का ही हमको आंसर देना रहेगा। ठीक है, सो ये आपका है ना, ये बेसिकली स्टार्ट है आप सभी के फिजिक्स सेक्शन से स्टार्ट है वर्णात्मक प्रश्नों का सीरीज। यहाँ पे आप क्वेश्चन देख सकते हो, अवतल दर्पण के सामने एक वस्तु सोलह सेमी दूरी पर रखी गई है, वस्तु से तीन गुणा तीन गुना जो बड़ा वास्तविक प्रतिबिंब बन रहा है, तो दर्पण से प्रतिबिंब की जो डिस्टेंस है और फोकस दूरी है उनको आपको ज्ञात करना है। ठीक है, ये आपका न्यूमेरिकल क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है। फिर उसके बाद नेक्स्ट दिया गया है थ्योरेटिकल पार्ट, दूर दृष्टि दोष को परिभाषित करना है, इसका कारण और इसे दूर करने के लिए आपको उपाय बताने हैं। किसी चालक के प्रतिरोध से क्या आप समझते हैं, चालक का प्रतिरोध किन किन बातों पर निर्भर करता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। और इस टाइप के न्यूमेरिकल प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे बोर्ड परीक्षा में। ठीक है, और जो 6 नंबर क्वेश्चन दिया गया, मतलब 6 नंबर वाले प्रश्न जो पूछे गए हैं आपके, वो देख लेते हैं। यहाँ पे यहाँ पे दिया गया है, जैसे देखो ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया और बीच में आपको अथवा देखने को मिल रहा है। अथवा का मतलब यही है, चाहे आप इसको अटेम्प्ट करो या फिर आप इसको अटेम्प्ट करो। 10 एम्पियर का एक जो क्वेश्चन है आपको यहाँ पे पूछा गया है उसको, ठीक है, दोनों में से एक ही अटेम्प्ट करना है। नेक्स्ट आपको जो है उपभाग 2 यहाँ पे दिया गया है। उपभाग 2 मतलब ये आपके वर्णात्मक प्रश्न है उन्हीं का है, और इसमें जो प्रश्न है आपको वो केमिस्ट्री के जो सेक्शन से वो लिए गए हैं। ठीक है, केमिस्ट्री के सेक्शन से आपको इसमें प्रश्न देखने को मिलेंगे और इसमें भी सेम वही फॉर्मेट आपको देखने को मिल रहा है। जैसे देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन आपको ये 4 नंबर वाला दिया गया है, फिर आपको दूसरा क्वेश्चन आपको 4 नंबर के लिए पूछा गया है, तीसरा क्वेश्चन आपको 6 नंबर के लिए पूछा गया। और 6 नंबर वाले प्रश्न में भी आपको अथवा देखने को मिल रहा है, मतलब 2 प्रश्न हैं, किसी एक को ही आपको उत्तर देना है, 6 नंबर आपको मिलेंगे। इसमें प्रश्न देखते हैं, आपको पूछा गया संयोजन अपक्रिया को उदाहरण से समझाइए, इंपॉर्टेंट है, इजी भी है। गैल्वनीकरण जो होता है उसको आपको बताना है, ये भी ईजी है। पीएच मान क्या होता है, पीएच वैल्यू क्या होता है, हमारे दैनिक जीवन में इसका क्या महत्व है, ये भी आपको इंपॉर्टेंट है। एंड लास्ट छः नंबर वाले में पूछा गया रासायनिक अभिक्रियाओं के जो प्रकार हैं वो एग्जाम्पल के साथ आपको बताना है, धातुओं के प्रमुख रासायनिक गुण आपको बताने हैं, ठीक है। किसी दो, दो में से किन्हीं एक का आपको आंसर देना रहेगा, छः नंबर मिल जाएगा। उसके बाद आपका लास्ट जो सेक्शन है वो क्या है, वो आपका बायो सेक्शन है, ठीक है। इसमें जो वर्णात्मक प्रश्न है वो बायो सेक्शन से देखने को मिल रहे हैं आपको। एंड इसमें भी आपको कुछ इसी तरीके का फॉर्मेट यूज़ किया गया है। देखो यहाँ पे चार क्वेश्चन आपको टोटल दिए जाएंगे, तीन क्वेश्चन जो है वो जनरली चार नंबर वाले रहने वाले हैं एंड जो लास्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है वो छः नंबर वाला दिया गया है, ठीक है। और इसमें भी आपको क्या करना है, इसमें भी आपको अथवा दिया गया है, चाहे तो आप ये जो चित्र है इसको बनाओ या फिर आप सेकंड क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो। जैसे यहाँ पे दिया गया है ना, मानव के शरीर का जो मस्तिष्क होता है उसके प्रमुख भाग का वर्णन करो, ठीक है। सो इन दोनों में से किसी एक क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट करोगे, छः नंबर के लिए आपको मिल जाएगा। एंड यहाँ पे देखो ऊपर के जो तीन क्वेश्चन है वो क्या है, वो चार चार नंबर वाले रहने वाले हैं। सो इन सभी क्वेश्चंस को आपको अटेम्प्ट करना है खुद से, जो वर्णात्मक प्रश्न दिए गए हैं। अगर आप खुद से इसको सॉल्व कर रहे हो अच्छी बात है, इनके प्रश्न को उत्तर आप दे पा रहे हो अच्छी बात है। अगर आपको लगता है कि आपको इनके भी आंसर चाहिए एक्सप्लेनेशन के साथ, ठीक है, सो आपको कमेंट करना रहेगा। अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं आपको जो वर्णात्मक प्रश्न है ना उनका भी आपको एक्सप्लेनेशन, उनके भी जो आंसर हैं वो पीडीएफ में पूरा का पूरा ऐड करके एंड उसके बाद आपको अपडेट कर दूंगा एंड इसमें अपलोड कर दिया जाएगा चैनल पे, ठीक है। सो और भी जो सब्जेक्ट हैं उनके भी आपको अर्धवार्षिक परीक्षा के जो पेपर हैं वो आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। सो उसके लिए आपको एंड कनेक्टेड रहने के लिए आपको ऑलरेडी पता है आपको क्या करना है, सब्सक्राइब करके रखना है एंड नोटिफिकेशन को ओपन करके रखना है, जिससे कोई भी Classes, कोई भी वीडियोस एंड जो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट महामैराथन Classes आने वाली हैं उसका आपको नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहेगा यूट्यूब के द्वारा, ठीक है। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।